Hello everyone, this is Priya Pawar again. और हमने कल स्टार्ट किया था CROP SCIENCE. CROP SCIENCE एक टॉपिक है जो कि टेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है और ये जो टेक्नोलॉजी पोर्शन है ये ACF और फॉरेस्ट रेंजर एग्जामिनेशन की जो हम तैयारी कर रहे हैं, जो कि छत्तीसगढ़ स्टेट फॉरेस्ट सर्विस के अंतर्गत इसका सिलेबस जारी किया गया था, उसका एक पार्ट है। तो गाइस, हमने कल CROP SCIENCE जो डिवीज़न है, जो Indian council for agriculture research के अंतर्गत एक डिवीज़न है जो कि ministry of agriculture and farmer welfare के अंतर्गत आता है, उसको स्टार्ट किया था, उसको समझ लिया था। चलिए आज देखते हैं कि इसके अंतर्गत THRUST AREAS क्या-क्या होते हैं। ये जो वीडियो लेक्चर्स है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों, दोनों ही लैंग्वेजेस में है और कुछ कहीं हद तक आपको ये जो भी MCQs आने वाले हैं उसमें मदद करेंगे। चलिए देख लेते हैं सबसे पहले। अब THRUST AREAS किस लिए बनाए जाते हैं, THRUST AREAS कैसे डिसाइड करते हैं। तो ये हमको क्या करना है, इसको हार्नेस करने के लिए कौन-कौन से जो कन्वेंशनल और मॉडर्न साइंटिफिक नॉलेज को आ, बना के रखने के लिए, साथ ही टूल्स या कटिंग एज जो साइंस यूज़ करना है हमको, ताकि हम क्रॉप की वैरायटी बना सकें, ठीक है। और जो डाइवर्स एग्रो इकोलॉजिकल और सिचुएशंस है और एफिशिएंट इकोनॉमिक और इको फ्रेंडली और सस्टेनेबल क्रॉप प्रोडक्शन है और प्रोटेक्शन टेक्नोलॉजीज़ है, इनको अप्लाई कर सके, ठीक है, और अपने काम में एक्सेलेंस ला सके इसी फील्ड में, ठीक है। इसके लिए हमको जो स्ट्रेटेजिक और एंटिसिपेटरी CROP SCIENCE रिसर्च है उसको अपनाना पड़ता है। अगर बात करें सीड प्रोडक्शन की, तो उसमें रिफाइन, रिफाइनमेंट करना, जो भी टेक्नोलॉजी हम जो यूज़ कर रहे हैं और जो प्रोडक्शन कर रहे हैं सीड्स का, उसमें भी एम्फेसिस करना जो हाइब्रिड कल्टीवर्स है उसके लिए, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये जो THRUST AREAS है उसमें इस तरीके की क्रॉपिंग होती है। अब इसमें आप क्या करेंगे, कंजर्वेशन कर सकते हैं, सस्टेनेबल यूज़ कर सकते हैं जो भी जेनेटिक रिसोर्सेज प्लांट के, इंसेक्ट के या अदर वर्टि इनवर्टिब्रेट्स है या एग्रीकल्चर से इम्पॉर्टेंट जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उन सब का कंजर्वेशन करना और उसका सस्टेनेबल यूज़ करना, ये आपका मेन एम होता है THRUST AREAS में डिसाइड करने के बाद में। और क्या करना है इसमें, तो इसमें आपको नॉलेज इंटेंसिव एडवाइजरी भी प्रोवाइड करनी होती है और कंसल्टेंसी भी की, की जानी होती है CROP SCIENCE से रिलेटेड। चलिए गाइज अब इसको देखते हैं हिंदी में। इसको हिंदी में कहते हैं जोल क्षेत्र। क्या कहते हैं? जोल क्षेत्र कहते हैं। अब इसमें देखिए, कृषि पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकियों के अनुकूल उन्नत फसल और संकर किस्म के विकास के लिए पारस पारंपरिक और आधुनिक वैज्ञानिक ज्ञान, उपकरण और विज्ञान के अत्याधुनिक जो तकनीक है उसका उपयोग करना और कुशल आर्थिक पर्यावरण के अनुकूल और टिकाऊ फसल उत्पादन और संरक्षण प्रौद्योगिकी को बुनियादी रणनीतिक और अग्रिम फसल विज्ञान अनुसंधान में उत्कृष्टता को बढ़ावा देना, ये इसका मेन उद्देश्य होता है, ठीक है। अब देखिए जो हम THRUST AREAS की बात कर रहे थे तो उसमें क्या-क्या लक्ष्य पाए जाते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। अब पौधे और जो कीड़े हैं और अन्य अकरे अकशेरुकीय और सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण सूक्ष्म जीव हैं के अनुवांशिक संसाधनों का संरक्षण और स्थायी उपयोग करना इसका मेन उद्देश्य माना जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं हम जो ये THRUST AREAS बना रहे हैं और जो CROP SCIENCE का इस्तेमाल कर रहे हैं उसके क्या-क्या ACHIEVEMENTS हैं और क्या-क्या उपलब्धियाँ हमको मिली हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं ACHIEVEMENTS। तो देखिए अभी तक का क्या विकास हुआ है, तो अभी तक हमने लगभग 3300 हाई यील्डिंग वैरायटीज़ या हाइब्रिड ऑफ फील्ड क्रॉप्स को डिफरेंट एग्रो इकोलॉजीज़ में, ठीक है, डिफरेंट एग्रो इकोलॉजीज़ में हमने डेवलप कर लिया है और इसकी फसल को हम रिलीज़ भी कर चुके हैं। साथ ही वेरिफिकेशन भी कर, इसके इससे क्या होता है, कोई भी स्पीसीज़ का वेरिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन भी हो सकता है टेक्नोलॉजीज़ के साथ में, और ये कंट्री में वर्ल्ड वाइड इसको परफॉर्म किया जा सकता है। और इसका एक सिनर्जेटिक नेटवर्क भी देखने को मिलेगा आपको ऑल इंडिया कोऑर्डिनेटेड प्रोजेक्ट्स के थ्रू। ये जो आउटपुट है ये अशर्ड होता है ग्रीन रेवोल्यूशन और येलो रेवोल्यूशन जो मिड 1960 में और मिड 1990s में लाया गया था। याद रखिएगा ग्रीन रेवोल्यूशन येलो रेवोल्यूशन, ठीक है। तो ये दो रिवोल्यूशंस लेकर के आए थे हम, एक 1960 में आया था, एक 1990s में आया था, मतलब 1960 के दशक में और 1990 के दशक में लाया गया था, आप सबको ये पता है। तो जो नेशनल एवरेज प्रोडक्टिविटी है ये भी 2 से 4 गुना बढ़ गई, किसमें, तो फूड ग्रेन्स में, ठीक है। फूड ग्रेन्स में मतलब, अ, जो कि खाद्य होते हैं ना, अन-, अन्न होते हैं, उनमें जो है वो खाद्यान्न जो है वो उसकी जो प्रोडक्शन है या प्रोडक्टिविटी उत्पादकता है वो 2 से 3 गुने बढ़ गई। और रेपसीड जो मस्टर्ड है और कॉटन है 1951, 1950 से 51 के दशक में इनमें भी बहुत ज़्यादा ग्रोथ या इसकी उत्पादकता में ग्रोथ हमको देखने को मिली। चलिए इसको समझते हैं हिंदी में। विभिन्न कृषि पारिस्थितिकी के लिए क्षेत्र की फसलों की लगभग 3300 उच्च उपज वाली किस्में संकर विकसित और जारी, ठीक है। अखिल भारतीय समन्वित परियोजना के देशव्यापी सहक्रियात्मक नेटवर्क के तहत प्रौद्योगिकियों के सत्यापन और पहचान की सुविधा, ये आउटपुट क्रमशः मध्य 1960 और मध्य 1990 के दशक में हरे और पीले क्रांतियों के युगों की शुरुआत करते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय औसत अगर उत्पादकता देखें 1950 इक्यावन में तो खाद्यान्न में रैपिड सरसों में आकाश और कपास में दो से चार गुना ये जो उत्पादकता है इनमें बढ़ी। I hope आपको THRUST AREAS जो मैं समझा रही हूँ वो समझ में आ गया होगा। सो थैंक यू गाइस, आज का लेक्चर होता है यहीं ख़त्म। बताइएगा आपको लेक्चर कैसा लगा।